Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का टॉपिक है कि आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं इस रिलेशनशिप को लेकर। तो चलिए देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं इस रिलेशनशिप को लेकर क्या सोच रहे हैं, क्या फीलिंग्स हैं उनकी और कैसा वो फील कर रहे हैं। प्लीज यूनिवर्स बताएँ कि जो मेरे व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर क्या सोच रहे हैं इस रिलेशनशिप को लेकर, क्या सोच रहे हैं वो इस रिलेशनशिप को लेकर। प्लीज यूनिवर्स गाइड करें और बताएँ कि क्या सोच रहे हैं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर अभी फिलहाल, क्या सोच रहे हैं। ये लास्ट शफलिंग है डियर, आपको करना है पूरा फोकस अपने पार्टनर के ऊपर। डियर, ये एक जनरल कलेक्टिव timeless reading है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिएगा, बाकी को स्किप कर दीजिए। ओके डियर, चलिए ये लास्ट शफलिंग थी और आपने देखा कि क्या एनर्जी है। तो चलिए देखते हैं कि क्या एनर्जी है। फोर ऑफ वॉन्ड्स, शुरुआत इतनी प्यारी हुई है, यकीन मानिए एनर्जी को क्लेम कर लीजिए। ये पार्टनर इस रिलेशनशिप को लेकर अगर मैं कहूं तो ये पार्टनर सोच रहे हैं कि उनका फ्यूचर आपके साथ है, उनको ये यकीन है कि उनका फ्यूचर जो है आप ही के साथ है। ये आपके साथ लॉन्ग टर्म स्टेबल कमिटमेंट देखते हैं, इनको यकीन है कि आप ही के साथ में ये शादी करेंगे। तो यहाँ पर ये बात तो क्लियर हो गई है कि आपके जो पार्टनर हैं वो इस रिश्ते को लेकर बहुत कुछ सोच रहे हैं। फ्यूचर की प्लानिंग के बारे में मुझे दिखाई दे रहा है। फाइव ऑफ कप्स की भी एनर्जी आई है डियर, फाइव ऑफ कप्स है, एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है, आप देख रहे हैं एट ऑफ वॉन्ड्स है यहाँ पर, यहाँ पर है ten of wands, ten of wands की एनर्जी है। मैजिशियन, हंड्रेड परसेंट मैजिक यहाँ पर मुझे दिख रहा है। इस रिश्ते में कोई तो मैजिक होने वाला है। यहाँ पर डेविल आया है, इसको गलत तरीके से मत लीजिए। ये डेविल जो है किसी बात को बता रहा है, जो ये साइन दे रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपके बिना नहीं रह पा रहे हैं। बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव, बहुत ज्यादा अट्रैक्शन आपके लिए फील कर रहे हैं। ये देखिए भाग रहे हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर उनको आना है, भागने वाली फीलिंग से। ये देखिए द वर्ल्ड का कार्ड है, जैसा किया है वो सब कुछ इनके सामने प्रेजेंट हो रहा है, वो चीज मुझे दिखाई दे रही है। ओके डियर, तो यहाँ पर जितने कार्ड्स लेने थे हमने ले लिए हैं, आप देख सकते हैं सारे कार्ड्स आपके सामने हैं। ओके, ओके, चलिए सारे कार्ड विजिबल हैं। बात करी जाए कि आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं इस रिलेशनशिप को लेकर। डियर, आप यकीन मानिए कि ये पार्टनर जो हैं अपना फ्यूचर आपके साथ में देख रहे हैं। ये पार्टनर आपके दुख दर्द को फील कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आज रियलाइज कर रहे हैं ये कि इन्होंने आपको बहुत दुख दिया है। हो सकता है आपको जो दुख दिया इन्होंने, जो तकलीफ दी है, वो इतनी ज्यादा पेनफुल थी कि ये पार्टनर उस समय तो नहीं समझे, पर अब इनको रियलाइज हो रहा है कि इन्होंने कहीं ना कहीं आपको बहुत बुरा दर्द दिया है, बहुत बुरी तकलीफ दी है, तो वो फील कर रहे हैं। देखिए पार्टनर जो हैं आज रियलाइज कर रहे हैं, पार्टनर को ऐसा फील हो रहा है कि इनको आपकी जरूरत नहीं थी, थी ऐसा इन्होंने सोचा था पहले कि ये फील कर रहे थे कि इनको आपकी जरूरत नहीं थी, पर यकीन मानिए कि ये समझ ही नहीं पाए कि इनको आपका साथ चाहिए या नहीं चाहिए। इनके समझ ही नहीं आ रहा था कि इनको आपकी जरूरत है या नहीं। ये वाली सिचुएशन में मतलब कंफ्यूजन में थे आपके पार्टनर। जबकि आप क्या कर रहे थे, आप इस पार्टनर को हद से ज्यादा प्यार कर रहे थे, आप इस पार्टनर की बहुत केयर कर रहे थे, आप इस पार्टनर को पूरा पूरा टाइम दे रहे थे, खुद से ज्यादा आपने इस पार्टनर को टाइम दिया है। यहाँ पर ये चीज दिखाई दे रही है। और डियर मैं बताऊं आपको कि आपके पार्टनर बहुत बुरी सिचुएशन में है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर डेविल का कार्ड है और डेविल का कार्ड बता रहा है आसपास जो लोग हैं वो बहुत ज्यादा अ, ट्रिगर दे रहे हैं, बहुत ज्यादा टॉक्सिक बिहेवियर आपके पार्टनर के साथ में कर रहे हैं, क्योंकि आपके पार्टनर ने आपको लोअर वाइब्रेशन में रखा। हो सकता है कि आपके पार्टनर जो थे आपके साथ में न्याय नहीं कर पाए, आपको जस्टिस नहीं दे पाए, आपके साथ में उन्होंने गलत किया है। जो भी उन्होंने किया है ना, उसका उनको यहाँ पर भरपाई करनी पड़ रही है। ऐसा दिख रहा है कि अब आपके पार्टनर ने आपके साथ में जो किया, आपको जो लोअर, लोअर वाइब्रेशन में रखा है ना, उसका इनको भुगतान करना पड़ रहा है। आपके साथ में कभी सही नहीं करा इस इंसान ने। वो जहाँ जाना चाहते थे, जहाँ उनको पैसा खूब मिल रहा था, तो ये चीज मुझे दिखाई दे रही है कि उनने अपने सपने पूरे किए, उनको जहाँ जाना था वो गए, जहाँ पर उनको पैसे की डिजायर थी वो पूरी करी, पावर जहाँ पर उनको लगा वो चीज उन्होंने ली। love को पाने के चक्कर में इतना आगे बढ़ गए कि आपके love को उन्होंने पलट के नहीं देखा, बिल्कुल नहीं देखा कि आप उनसे कितना सच्चा प्यार करते हो, आप उनको कितना प्यार देते हो। ये चीज इस इंसान ने बिल्कुल भी नहीं देखी है। मुझे यहाँ पर ये चीज क्लियर दिख रही है।
आपके पार्टनर ने वो रास्ता चुना जहाँ उनको पैसा मिल सके, जहाँ उनको पावर मिल सके, जहाँ love मिल सके। प्यार तो आपने भी किया था, लेकिन कहते हैं ना दिखावे के पीछे भागने की आदत थी आपके पार्टनर की, तो ये भाग निकले वहाँ पर, भागे, मैंने कहा ना भागे ये वहाँ पर। वो चीज यहाँ पर दिख रही है, जहाँ जाऊँगा वो आपसे बेहतर होगा, इसका सोच था कि ये पार्टनर ने इस गलत फहमी में बहुत कुछ बिगाड़ा है। इसका माइंड जो था ना ऐसा सेट था कि इसको लग रहा था कि आपको छोड़ के अगर ये किसी और पर्सन की लाइफ में इन्वॉल्व होता है या होती है तो इसे आपसे बेटर पर्सन मिलेगा, ये बात इसने सोच के रखी थी। इसलिए ये पार्टनर ने आपको छोड़कर उस third party को प्रायोरिटी दी अपनी जिंदगी में। उस third party के पास जाने का नतीजा क्या हुआ? अब जब ये चले गए उस रिश्ते में, जब ये उस रिश्ते में इन्वॉल्व हो गए, तो भाई उस third party के पास जाने का इनको क्या कर्मा मिला? तो मुझे तो यहाँ दिख रहा है कि एक सच्चे प्यार को जो पूरे टाइम उनके लिए अवेलेबल रहता था, हर पल उनका ध्यान रखता था, अपने से ज्यादा खुशी आपने उस इंसान को दी और उस इंसान ने आपके इमोशंस, आपकी फीलिंग्स, आपके सारे डिजायर पे पानी फेर दिया और निकल चुका दूसरे की तरफ। कहां पर? जहां उन्हें पैसा दिख रहा था, जहां उसे मनी दिख रहा था, जहां पर उसको एक अपने सपने पूरे होते हुए दिख रहे थे, अपने डिजायर दिख रहे थे, पावर दिख रही थी, love दिख रहा था, अट्रैक्शन दिख रहा था, उस जगह को पाने के लिए ये निकल पड़े। आपके सच्चे प्यार को ठुकरा दिया इन्होंने। वो चीज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। ये पार्टनर सोच रहे थे कि जहाँ पर भी इनका आ, हो सकता है कि अपने आप को बहुत ज्यादा सुंदर मानते हो या बहुत ज्यादा स्मार्ट मानते हो कि जिसके भी तरफ मैं हाथ बढ़ाऊँगा ना तो वो मुझसे दोस्ती कर लेगा। तो ये इसकी सोच जो थी ना वो कहीं ना कहीं बता रही है कि अब इसका कर्मा इसको मिलने वाला है। जो इन्होंने बिना सोचे समझे दूसरों को लाकर आपकी जिंदगी बर्बाद करी है ना, उसका नतीजा इनको भुगतना पड़ रहा है। और उस third party के पास जाने का नतीजा ये खुद अपनी आँखों से देखेंगे कि इनकी जिंदगी जो है किस मुकाम पर आने वाली है, किस तरह ये एक एक तकलीफ को सहन करेंगे। ये चीज यहाँ पर दिख रही है। जो समय की लात पड़ने वाली है ना इनके ऊपर, वो बहुत जबरदस्त पड़ने वाली है। यूँ समझ लीजिए कि इस पार्टनर ने जो गलतियाँ करी है उसके लिए यूनिवर्स जो है, divine जो है, इनको बहुत ही बुरी तरह से लताड़ने वाले हैं, बहुत ही बुरी तरह से इसको तकलीफें मिलने वाली है, उनकी अकल ठिकाने आ जाएगी। और अब ये पार्टनर हर तरह से घिरे हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। एक तरह से ये कार्ड ये बता रहा है कि ये पार्टनर ऐसे सिचुएशन में फंसते हुए दिख रहे हैं, ऐसे सिचुएशन में घिरे हुए दिख रहे हैं कि आप यकीन मानिए कि बंद से गए हैं, तकलीफ इनको हो रही है, बंद से गए हैं, पूरी तरह से बंधन में बाँध लिया है, दर्द हो रहा है, तकलीफ हो रही है, वो वाली सिचुएशन मुझे दिखाई दे रही है। ये पार्टनर चारों दिशाओं से प्रॉब्लम में आ गए हैं, इनकी लाइफ में दुख तकलीफ चल रही है, टॉक्सिक बिहेवियर चल रहा है, बंद से गए हैं, बर्डन फील कर रहे हैं, बहुत ज्यादा नजर इनको लग रही है, कुछ ना कुछ बुरा हो रहा है। तो वो चीजें यहाँ पर दिख रही है कि ये पार्टनर चारों दिशाओं से प्रॉब्लम में घिर चुके हैं, तकलीफों में घिर रहे हैं, इनकी जिंदगी में खुशियाँ नहीं दिख रही है।
आपके जो पार्टनर हैं इन्होंने आपके साथ में जो किया, ठीक है, आपका प्यार नहीं समझा, इस third party को प्रायोरिटी दी, आपके सच्चे love को ठुकराया, वो चीजें मुझे यहाँ पर दिख रही है। पर ये भी दिख रहा है कि जो भी आपके पार्टनर ने आपके साथ किया है वो उसको मिल रहा है, क्योंकि ये कार्ड बता रहा है जो भी आपके साथ गलत किया वो उसके सामने आ रहा है, चारों तरफ से बंधता चला जा रहा है ये पार्टनर। ये कार्ड दोनों एक दूसरे के नीचे हैं, आप देख पा रहे हैं कि इसकी तकलीफ, इसके दर्द जो है वो कहीं से कहीं तक कम नहीं होने वाले हैं और मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपके पार्टनर। आपकी यादें इनको परेशान कर रही है, किसी तरह का मेडिटेशन, किसी तरह का मैनिफेस्टेशन ये पार्टनर कर रहे हैं, क्योंकि आपकी याद इनको बहुत आ रही है कि कुछ तो ऐसा हो जाए कि आप इनके पास आ जाएं या ऐसा कोई मिरेकल हो जाए कि ये आपके पास चले जाएं, ऐसा कुछ सोच रहे हैं ये पार्टनर। और ईगो में तो बहुत रहते हैं डियर, ये पार्टनर का ईगो मुझे दिखाई दे रहा है कि बात बात पर ईगो दिखाना, बात बात पर घमंड करना, वो चीज बहुत ज्यादा दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर अगर आपके साथ लॉयल नहीं रहे हैं तो आपकी लाइफ से जाने के बाद इसका चैन सुकून जो है ना वो इसे नहीं मिलने वाला, बिल्कुल नहीं मिलने वाला। अगर ये आपकी जिंदगी से जा चुका है तो ये तड़पेगा, चैन सुकून के लिए तड़पेगा। पूरी तरह से मुझे दिख रहा है कि सुकून में नहीं रहेंगे, ठीक है। मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपके पार्टनर, आपकी तरफ आना चाहते हैं, आपकी तरफ मुड़ना चाहते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पार्टनर भाग के आपकी तरफ आ रहे हैं। देखिए ना, आपकी तरफ आने वाली एनर्जी भी है इनकी, ईगो में तो बैठे हैं पर आपकी तरफ आने वाली एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। और यहाँ पर यह भी दिख रहा है कि इस रिश्ते पर बहुत से लोगों की नजर लगी हुई है। हो सकता है कि आप दोनों का रिश्ता जो है उस पर कई लोगों की नजरें जो है बिछी हुई है, वो चाहते हैं कि ये रिश्ता जो है टूट जाए। बहुत अट्रैक्शन है आप दोनों के रिश्ते में, बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव एक दूसरे के लिए आप लोग फील करते हैं। फिजिकली अट्रैक्शन मुझे यहाँ पर बहुत ज्यादा दिख रहा है, ठीक है। और ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर छोटे हो सकते हैं एज में, एज डिफरेंस हो आप लोगों के बीच में, आपके पार्टनर की एज और आपके बीच में टेन इयर्स का गैप हो सकता है। और मैं आपको बता दूं कि बहुत से लोग divine कनेक्शन में हैं, जो कहीं ना कहीं divine की इसमें दिखाई दे रहे हैं कि divine आपको कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट कर रहे हैं। सोलमेट कनेक्शन हो सकता है, सोलमेट हो सकते हैं आप लोग एक दूसरे से डील कर रहे हो सोलमेट कनेक्शन में। आपके पार्टनर जो है किसी तरह के कार्मिक रिलेशन में, कार्मिक सिचुएशन में मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये दिख रहा है कि आप और आपके पार्टनर का रिलेशनशिप जो है वो कैसा रहने वाला है। तो मैंने बताया आपको कि आपके पार्टनर और आपका रिलेशनशिप जो है वो अच्छा रहेगा। थोड़ी सी चीजें आपको भी मैनिफेस्ट करनी है और यूनिवर्स पर, divine पर कुछ चीजें छोड़ देनी है। आप देखेंगे कि बहुत सारी चीजें जो हैं आपकी लाइफ में जो स्टक हो गई थी वो खुल जाएंगी, बहुत सारी चीजें जो हैं वो अच्छी हो जाएंगी। ओके डियर, कुछ भी रेजोनेट करा हो, वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। इंस्टा पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर मैं आपको यहाँ पर दे दूंगी। Okay dear.